स्वागत है दोस्तों, वेलकम यू ऑल. एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक आपके लिए लाए हैं जो न्यूज़ में है। Is cheetahs introduction of flaw, क्या ये एक गलती है, क्या ये सर्वाइव कर पाएंगे या नहीं? आपने बहुत ज़्यादा देखा होगा इसे कि कैसे मोदी जी ने चीता को इंट्रोड्यूस किया है इंडिया में, कूनो नेशनल पार्क में। तो बहुत इंटरेस्टिंग वे में इसको समझने की कोशिश करते हैं। ये सवाल अब आता कहाँ से है? तो ये सवाल बहुत से वाइल्ड लाइफ एक्सपर्ट, बहुत से इन्वायरमेंटलिस्ट और बहुत से न्यूज़ मीडिया इसे पहले ही उठा रहे हैं जब चीताज को आना था उससे पहले। आप देख सकते हैं टाइम्स ऑफ इंडिया कैसे कह रहा है कि India undoing ecological wrong by bringing back cheetahs. ये Bhupendra Yadav ji minister of environment ऐसी बात कह रहे हैं। इन्हें ऐसा क्यों कहना पड़ा? क्योंकि बोला जा रहा है this is a vanity project, ये एक प्रोजेक्ट है जिसका रिजल्ट, जिसका आउटपुट नेगेटिव या तो ज़ीरो रहने वाला है। This is a very bad idea. तो आज समझने की कोशिश करेंगे कि हर पहलू का एक दूसरा एस्पेक्ट भी होता है। सबसे पहले छोटा सा इंट्रोडक्शन। तो ये होते हैं चीताज जो थोड़े से थिन, थोड़े से स्लिम होते हैं and they can move up to a speed of 100 miles per hour. दुनिया में सबसे फास्टेस्ट एनिमल। तो चीता जो वर्ड है वो ओरिजिनेट हुआ है एक संस्कृत शब्द से जिसका मतलब है द स्पॉटेड वन। चितकबरा आपने अगर सुना होगा तो हम स्पॉटेड चीज़ों को ही कहते हैं। तो इन्हें इंडिया में एक्सटिंक्ट बोला गया था 1952 में, लेकिन चीताज को आखिरी बार देखा जाता है 1948 में, जब छत्तीसगढ़ के जो साल के जंगल हैं वहाँ पर 3 चीताओं को मारा जाता है। उनकी पिक्स रहती हैं और वही पिक्स बताती हैं कि लास्ट बार 1948 में ये चीता थे, लेकिन फिर 1952 में हमने इन्हें एक्सटिंक्ट डिक्लेयर किया। तो चीता जो है इसको वल्नरेबल स्पीशीज़ की लिस्ट में 2021 IUCN की रेड लिस्ट में ये पहले से ही मौजूद है। ईरान में ये अभी थोड़े बहुत हैं, लेकिन अगर एशिया में बात करें तो ये इंडिया से बिल्कुल गायब हो चुके थे, इसलिए इनका इंट्रोडक्शन किया गया। आपको और आपको लगता है कि ये कंटेंट हमारा अच्छा है, क्वालिटेटिव है, तो ज़रूर सजेशंस दीजिए और हमें फॉलो करिए, अपडेटेड रहिए और चैनल को सब्सक्राइब भी करिए। वापस आते हैं टॉपिक पर। देख सकते हैं हिंदुस्तान टाइम्स ने बोला है 9 member task force to monitor cheetahs in Madhya Pradesh Kuno national park. आपको ध्यान रखना है, क्वेश्चन आ सकता है that there is a 9 member committee. ये 9 मेंबर की committee monthly, weekly, regular basis पर उनका मॉनिटरिंग करती है। There is an undergoing monitoring and Kuno is the only place which has all the 4 big cats of India. यहाँ टाइगर भी है, लायन भी है, लेपर्ड भी है, and they also now contain cheetah.
Now moving to the first aspect, पहली है जुडिशियल एस्पेक्ट को देखते हैं। तो अगर आप में से कई लोग को नहीं पता है तो मैं बता दूं, Supreme Court had ended this idea in 2013, यानी 2013 में सुप्रीम कोर्ट ने ये मना कर दिया था कि कूनो नेशनल पार्क में ऐसा कोई रीलोकेशन चीताज का होगा। बिल्कुल सही कह रहा हूँ मैं, क्योंकि रीलोकेशन की जो बात है वो आ रही थी एशियाटिक लॉयंस की। जब एशियाटिक लॉयंस जो एक वायरस है उससे उनकी डेथ होने लग गई गिर में, तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि भाई इनको गिर से आप वापस लेके जाइए हमारे कूनो नेशनल पार्क में। लेकिन तब की गवर्नमेंट ने गिर से नेशनल पार्क को एशियाटिक लॉयंस को जाने नहीं दिया कूनो नेशनल पार्क में। उसके बाद अब बात ये आ रही है कि जब एशियाटिक लॉयंस को जाने नहीं दिया तो फिर चीतास को क्यों जाने दिया। तो उसके बाद क्या होता है, आप देख सकते हैं कि कोर्ट ने मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट को भी काफ़ी फटकार लगाई, काफ़ी डांटा, and they said that Kuno is not a historical habitat for African cheetah. African cheetah पहले भी वहाँ पास्ट में भी नहीं थे, तो कैसे रखा जा सकता है। दूसरा एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, कॉमन एस्पेक्ट है, the authorities have no experience और understanding of cheetahs in the wild. इस समय का कोई भी अफसर शायद उसने चीता का कोई एक्सपीरियंस किया हो, अथॉरिटीज़ को भी उन्हें संभालने में बहुत दिक्कत होगी। और सबसे बड़ी बात मैं आपको बताता हूँ, यहाँ ध्यान से देखिए, India was never the natural home of African cheetahs, ऐसा कहा जाता है। कहा जाता है कि उन्हें इंडिया में भी इंपोर्ट किया गया था, लाया गया था ईरान से, सेंट्रल एशिया से। उनको शोज़ में, यानी कि जो हमारे पहले ओपन सर्कस होते थे उनमें दिखाया जाता था फॉर एंटरटेनमेंट पर्पसेस। तो जब ये यहाँ के नहीं थे पहले भी, अब भी नहीं है, तो इनका यहाँ पे सर्वाइवल रेट बहुत ही कम रहने वाला है। इस बात को भी हम नज़रअंदाज नहीं कर सकते। और आप देख सकते हैं वेरी इंपॉर्टेंट टू नोट, ये आप देख सकते हैं हाउ महाराजा रावल कृष्ण कुमार सिंह जी, ये भावनगर यानी गुजरात के थे, कैसे ये चीता को भावनगर में ये जहाँ पे एक ओपन एंटरटेनमेंट की तरह इसको इस्तेमाल किया जाता था। आगे बढ़ते हैं एक और फ्लॉफुल एस्पेक्ट पे, तो वो ये है कि गवर्नमेंट ने, जैसा कि मैंने पहले ही बताया, it has not still implemented the 2013 court order. Court order क्या था? टू ट्रांसलोकेट एशियाटिक लॉयंस, लेकिन उनकी बजाय किसको ट्रांसलोकेट कर दिया गया? नए नामीबिया से लाए गए चीतास का। तो अगर आप ध्यान से देखें तो एशियाटिक लॉयंस अब कितने हैं? Only 700। These are only 700 in number, और इनको नहीं लाया गया, जबकि चीतास को लाया गया जिनका नंबर है 7000। वैसे तो कंपेयर करने की कोई बात नहीं है, but the lesser population is of Asiatic lions, तो ज़्यादा फोकस होना चाहिए था एशियाटिक लॉयंस जो कि सिर्फ 700 हैं उनको बचाने पर, लेकिन बचाया किसको जा रहा है? जिनकी पॉपुलेशन थोड़ी सी ठीक है। तो ये कंपैरिजन वैसे तो कॉन्ट्राडिक्टरी खुद ही है, लेकिन अगर देखा जाए तो नंबर गेम में पहले हमें प्रायोरिटी देनी चाहिए थी एशियाटिक लायंस को, क्योंकि लोग कह रहे हैं कि इनके पास चार चीतास को लाने के पैसे तो आ गए, लेकिन जो अपने एशियाटिक लायंस गिर में जिनकी डेथ हो रही है उनको ट्रांसलोकेट करने के पैसे नहीं है। क्या जो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड है जिसका हैबिटेट डिस्ट्रक्ट हो चुका है राजस्थान में और, और भी कई जगह, उनके लिए इनके पास पैसे नहीं हैं, जबकि खास एक प्लेन से पैसे खर्च करके इनको लाया जा रहा है। ऐसे भी कई आरोप लग रहे हैं। मेरा काम है एक न्यूट्रल एस्पेक्ट आपको देना और आप ही डिसाइड करें क्या सही है क्या नहीं। बहुत इंपॉर्टेंट एक पॉइंट है कि चीताज बहुत बड़ी रेंज में ट्रैवल करते हैं। कहा जाता है कि they can exceed thousand square kilometres, यानी कि ये एक हज़ार किलोमीटर के एरिया को भी पार कर सकते हैं। तो अगर ये इतना बड़ा एरिया पार करते हैं तो मुझे मतलब कहने का मतलब है कि कूनो नेशनल पार्क में इनका ड्वेलिंग करना, इनका आना जाना दिक्कत भरा होगा, क्योंकि वैसे भी वहाँ पर चार कैटेगरीज हैं बिग कैट्स की, तो इनका सर्वाइवल रेट कम होने की ये भी एक बहुत बड़ी रीज़न है। Thank you and take care.